हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। डेस इन्वेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं MTNL है, Mahanagar Telephone Nigam Limited. तो इस तीन दिन पहले ही अभी मैंने इसको डिस्कस किया था और मैंने आपको दो टारगेट दिया था, फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट। दोनों ही टारगेट कंपनी के हिट हो गए हैं और कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों से इस वीडियो में डिस्कस करनी है कोविड को लेके और बाकी सब चीज़ों को लेके, तो उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके टारगेट हिट हो गए हैं तो नेक्स्ट टारगेट क्या रख के चलने हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। अगर बाई की पोजीशन दिखाई देती है अब तो फिर वापस से मैं बाई की पोजीशन भी आप लोगों को बताने वाला हूं। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और dividend announcement, quarterly earning results के लिए, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन लोगों ने यूट्यूब पे ज्वाइन कर रखा है, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर रखा है, उनका बहुत बहुत thank you. आप भी ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद अपने डाउट्स और क्वेश्चंस जो हैं वीआईपी मेंबरशिप लेने के साथ ही पूछ सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो को लाइक भी करिएगा ताकि और लोगों को ये कंपनी रिकमेंड हो। शेयर थर्टीन रुपीज फोर्टी पैसे पे था, तब से हम लोग इसको मॉनिटर करते हुए आ रहे हैं और अभी देखिए thirty eight rupees thirty nine rupees के अराउंड पहुंच गया है। तो इस कुछ बातें थी जैसे कि आपको पता लग ही रहा होगा NEWS के थ्रू कि कोविड के केसेस वापस से बढ़ने लग गए हैं और वापस से गवर्नमेंट मतलब जो कर्फ्यू है, लॉकडाउन है, उसके बारे में सोच रही है। जैसे स्कूल कॉलेज बंद हो रहे हैं बच्चों के और उसके बाद ही सिनेमा हॉल और ये सब रेस्टोरेंट, तो इन चीज़ों के बंद होने की वजह से वापस से मार्केट पे आपको दिखेगा कि गिरावट दिख सकती है। तो उसके लिए प्रिपेयर रहिए। ऐसा नहीं कि मतलब गिर रहा है, अरे गिर गया हम तो फंस गए, अब बेच नहीं पा रहे हैं। तो उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखिए। थोड़ा प्रॉफिट प्रॉफिट बुकिंग का भी अगर आपको लगे कि हमको निकल लेना चाहिए, बहुत दे दिया है इसने, तो वो कर लेना चाहिए क्योंकि अभी वही नज़र आता है। ये एक इशारा है मेरी तरफ से आप सभी लोगों के लिए जो भी इन्वेस्टमेंट में अभी कर रखे हैं कि थोड़ा संभल के, क्योंकि वापस से केसेस अगर बहुत बुरी तरीके से इंक्रीज हुए, जैसे कि हम लोगों को यूके का देखते देखने को मिल रहा है कि 98 के केसेस एक एक दिन में बन आ रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा केसेस हो जाते हैं ये। और अगर India में इस तरीके से होने लगा तब तो बहुत भयानक हो जाएगा। तो उसकी वजह से मतलब केसेस ज़्यादा ये जानलेवा तो नहीं है, बट जो अभी नया वाला है वेरिएंट, बट स्टिल ये लोगों को बीमार तो कर ही दे रहा है और बड़ी मात्रा में बीमार करेगा तो चीज़ें वापस से सुस्त हो जाएंगी, रुक जाएंगी, थमने से लगेंगी, तो उसकी वजह से दिक्कत हो सकती है, मार्केट में भी आपको इफेक्ट दिखाई देगा। तो उस चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर रहना है। बाकी हम लोग अगर इस कंपनी की बात करें तो थर्टी नाइन रुपीज़।
thirty eight rupees ninety five पैसे के राउंड है। अच्छी मूवमेंट थी, आज भी टेलीकम्युनिकेशन से आ जाती है। मैंने आपको फाइनेंशियल ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है तीन दिन वाला पहले का, तो वही चीज़ आपको फॉलो करनी है। मैं इसका भी डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, तो आपको अगर फाइनेंशियल जानना है तो वो आप जान सकते हैं। बाकी देखिए ट्रेडर्स, हम लोगों ने आपको थर्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे का टारगेट दिया था, उसके बाद थर्टी एट रुपीज़ फोर्टी पैसे का टारगेट दिया था और मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि इसमें कि क्यों हमको रैली देखने को मिल रही है, जिसका सिंपल सा रीजन था कि इसमें जो इन्वेस्टमेंट आनी शुरू हुई है और इसी के चलते हम लोगों को इसमें काफ़ी बेहतरीन मूवमेंट्स और रैली सब कुछ नज़र आया। अब उसी को देखते हुए ट्रेडर्स, जैसा कि मैंने आपको टारगेट भी दिया था थर्टी नाइन रुपीज़ का और थर्टी एट रुपीज़ का, थर्टी थ्री रुपीज़ और थर्टी एट रुपीज़ का, दोनों ही टारगेट हिट हुए। और आपको दिखेगा ट्रेडर्स कि जितने दिन से इसमें इन्वेस्टमेंट का मूवमेंट ग्रोथ हुआ है, तब से हम लोगों को लगातार ये शेयर अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहा है। तो अगर आपको इसको खरीदने के लिए जाना है तो खरीदने वाली जो रेंज है ट्रेडर्स वो काफ़ी बिलो आती है, तो आप इसमें कम इन्वेस्टमेंट के साथ जा सकते हैं। पर जैसा कि मैंने बताया कोविड की चीज़ को लेके, तो उससे भी आपको प्रिपेयर रहना है। जो शेयर कंटिन्यूअस रैली दिखा रहे हैं काफ़ी टाइम से, उसमें आपको ज़्यादा झटका लगने के चांसेस हो सकते हैं, तो उसके लिए आप प्रिपेयर रहिएगा। बाकी अभी जैसा कि चल रहा है ये कंपनी, देखिए वापस से इसने एक इसका स्ट्रॉन्ग लेवल था थर्टी एट रुपीज़ फोर्टी पैसे वाला, मैंने वहां तक ही आपको इसीलिए टारगेट दिया था। आज उसको ब्रेक किया, अच्छी चीज़ है। पर अब जो अगले टारगेट की बात करें तो मैं वो तो बता देता हूं, पर आप लोगों को प्रिपेयर रहना है कि कुछ भी हो सकता है, क्योंकि मार्केट में मार्केट में जो अभी अप डाउन का है, नए नए चीज़ें आ रही हैं केसेस को लेके, कंपनी की रिपोर्ट्स को लेके, तो उन चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहना है। बाकी क्वार्टरली रिजल्ट्स हम लोगों को थोड़े टाइम बाद देखने को मिलने लगेंगे जनवरी फरवरी में, तो हम लोग उसको भी पूरी तरीके से डिस्कस करेंगे। तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, बाकी नोटिफिकेशन बेल भी ऑल पे रखिए और इस चीज़ को आप फॉलो अप करके चल सकते हैं। देखिए दो मैंने टारगेट और नेक्स्ट बता दिए हैं, अगर चीज़ ऐसे ही इन्वेस्टमेंट और ग्रोथ रही तो आप इनको फॉलो अप करके चल सकते हैं, पर आप स्टॉप लॉस लगा के चलिए ताकि आपको दिक्कत ना हो। वैसे भी इस शेयर में मैंने देखा है कि ये मूवमेंट करते हुए अप डाउन होता है, तो आपको एग्जिट करने का मौका मिल जाएगा, बट स्टिल आपको प्रिपेयर रहना है कि कुछ भी, क्योंकि अगर लोअर सर्किट लगने लग गए तो प्रॉफिट बुक करने के चांसेस कम हो जाते हैं। बाकी जो लोग पहले से ही बाकी कंपनियों में प्रिपेयर्ड हैं, जिसमें आपको अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, उसमें थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए कि अगर गिरावट आती है तो हम दोबारा से इन्वेस्टमेंट कर पाएँ, वो चीज़ आपकी बेहतर कर लीजिए। तो यही टोटल अपडेट था MTNL पे और कोविड की सिचुएशंस को लेके। बाकी अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video.